नमस्कार आदाब, मैं हूँ अदिति। NewsClick के daily राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए एक नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। कृष्ण जन्मभूमि मामला, मथुरा में 6 दिसंबर को रहा हाई अलर्ट। बैंक यूनियनों ने किया निजीकरण के खिलाफ दो दिन की हड़ताल का ऐलान। नागालैंड की घटना पर सीएम रियो ने कहा, एफ्सपा कठोर है, इसे हटाना जरूरी। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में 8000 से अधिक नए मामले। आज 6 दिसंबर को ही साल उन्नीस में अयोध्या में babri masjid को गिरा दिया गया था। हिंदुत्ववादी संगठनों ने बीजेपी के बड़े नेताओं की मौजूदगी में सरियों और भालों से सैकड़ों साल पुरानी मस्जिद को गिराया था, मगर इसे न ही जुर्म माना गया, न ही किसी को सजा हुई, बल्कि अब उस जगह पर राम मंदिर बन रहा है। हिंदुत्ववादी संगठनों ने इसी 6 दिसंबर को मथुरा की शाही ईदगाह मस्जिद में जलाभिषेक करने की धमकी दी थी, जिसकी वजह से मथुरा की कृष्ण जन्मभूमि और ईदगाह मस्जिद के इलाके में पिछले एक हफ्ते से हाई अलर्ट का माहौल बना हुआ है। आज भी भारी पुलिस तैनाती रही और हंगामा कर रहे चार लोगों को गिरफ्तार भी किया गया। ये लोग कृष्ण जन्मभूमि और शाही ईदगाह मस्जिद के सामने आकर जय श्री राम के नारे लगा रहे थे। बताया जा रहा है कि इनमें से एक शख्स बरसाने का संत है और करनी सेना में भी है। आपको बता दें कि हिंदुत्ववादी संगठन बाबरी विध्वंस के बाद से ही मथुरा की ईदगाह मस्जिद को हटाने की मांग करते रहे हैं और कहते हैं कि ये मस्जिद मंदिर को हटाकर ही बनाई गई है। पिछले कुछ महीनों में उस इलाके में मीट की दुकानों को भी बंद कर दिया गया है, मगर पुलिस प्रशासन ने शहर में शांति का माहौल बनाए रखने के लिए उचित इंतजाम किए हैं और ड्रोन सीसीटीवी कैमरों से निगरानी भी की जा रही है। United forum of bank unions ने दो सरकारी बैंकों के प्रस्तावित निजीकरण के खिलाफ 16 दिसंबर से दो दिन की देशव्यापी हड़ताल का ऐलान किया है। यूएफबीयू बैंक कर्मचारियों का एक संयुक्त मंच है। इसके तहत बैंकों की नौ यूनियनें आती हैं। गौरतलब है कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने इस साल की शुरुआत में वित्त वर्ष 2021 से 22 का बजट पेश करते हुए एक दशमलव पचहत्तर लाख करोड़ रुपए जुटाने के विनिवेश लक्ष्य के तहत सार्वजनिक क्षेत्र के दो बैंकों की निजीकरण की घोषणा की थी। इससे पहले सरकार ने 2019 में आईडीबीआई बैंक में अपनी बहुलांश हिस्सेदारी एलआईसी के को बेचकर आईडीबीआई बैंक का निजीकरण कर दिया था। इसके अलावा पिछले चार साल में चौदह सरकारी बैंकों का विलय किया गया है।
नागालैंड में 14 नागरिकों की सेना द्वारा फायरिंग में हुई मौत के बाद से स्थिति तनावपूर्ण बनी हुई है। इस बीच नागालैंड के मुख्यमंत्री नेफ्यू रियो ने कहा कि armed forces special power act यानी एफ्सपा को हटाना जरूरी है, यह कठोर है। दुनिया भर में इसकी निंदा की जाती है। बता दें कि नागालैंड के मोन जिले की ओटिंग गांव में सुरक्षा बलों ने फायरिंग की, जिसमें 14 नागरिकों की जान चली गई है। गृह मंत्री amit shah ने आज संसद में कहा कि गलत पहचान की वजह से सेना को फायरिंग करनी पड़ी। उन्हें लगा कि यह चरमपंथी छुपे हुए हैं। सीएम रियो ने कहा है कि केंद्र हमेशा कहता है कि नागालैंड से एस्पा नहीं हटाया जा सकता, जबकि इसकी यहाँ कोई जरूरत नहीं है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज सोमवार 6 दिसंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के 8,300 नए मामले दर्ज किए गए हैं और 211 मरीजों की मौत हुई है। इस बीच 8,800 से ज्यादा मरीजों को ठीक भी किया जा चुका है और एक्टिव मामलों में करीब 740 मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर करीब साढ़े तीन करोड़ हो गई है, जिनमें से अब तक करीब चार लाख सत्तर हजार लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित तीन करोड़ चालीस लाख से ज्यादा मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक लाख से कम हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक करीब 127 करोड़ से अधिक डोज दी जा चुकी है, जिनमें से 24 लाख से अधिक वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटे में ही दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। इन खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए हमारी वेबसाइट www.newsclick.in पर जाएं। हमें यूट्यूब, ट्विटर, इंस्टाग्राम पे फॉलो करें और आज न्यूज़क्लिक से जुड़ने के लिए धन्यवाद।